Namaskar Doston, Uttar pradesh के मुख्यमंत्री yogi adityanath एक्ट्रेस से, अभिनेत्री से भाजपा नेता बनी kangana ranaut की तारीफों के पुल आजकल खूब बांध रहे हैं। कंगना की तुलना मीरा से, पद्मावती से और रानी लक्ष्मीबाई जैसी देश की महान महिलाओं से की जा रही है। दोस्तों, yogi adityanath हिमाचल के डालपुर में मंडी लोकसभा सीट के लिए जो पार्टी की प्रत्याशी हैं kangana ranaut, उनके पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित करने गए थे। सातवें चरण में क्योंकि मतदान होने वाला है, इसीलिए अभी से कंगना के लिए माहौल बनाया जा रहा है। इसीलिए यहाँ पर yogi adityanath ने कंगना की खूब तारीफें भी की। इसी सभा के दौरान उन्होंने कहा कि हिमाचल की बेटी kangana ranaut में मीराबाई की भक्ति है, महारानी पद्मावती का तेज है और विरोधियों से जूझने के लिए महारानी लक्ष्मीबाई की तरह शौर्य और वीरांगना का भाव है। तो ये तमाम बातें सीएम yogi adityanath kangana ranaut के लिए कर रहे थे। उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस और उद्धव ठाकरे की सरकार को इन्होंने मुंबई में सड़कों पर लाकर पानी पिलाने को मजबूर कर दिया था। सोचिए दोस्तों, kangana ranaut की तुलना इन महान देश की महिलाओं के साथ की जा रही है जो कि जनता से बिल्कुल हजम नहीं हो रही है।
हिमाचल की इस लड़की ने देखिए, उसमें मीराबाई की भक्ति है, उसमें महारानी पद्मिनी का तेज है और विरोधियों से जूझने के लिए महारानी लक्ष्मीबाई का शौर्य और वीरांगना का भाव भी है।
दोस्तों, अब लगने लगा है कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का फिल्मों से कुछ ज्यादा ही ऑब्सेशन है। अभी कुछ दिन पहले ही modi जी कह रहे थे कि गांधी जी को कोई नहीं जानता था जब तक उनके ऊपर फिल्म नहीं बनी थी, और अब देखिए सीएम योगी भी ऐसे ही बयान दे रहे हैं। शायद उनको भी लगता है कि kangana ranaut ने रानी लक्ष्मीबाई पर फिल्म कर ली है, इसीलिए लोग उन्हें रानी लक्ष्मीबाई ही समझने लग जाएंगे। दोस्तों, सीएम योगी यहाँ कंगना की तारीफ करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर मामला उल्टा पड़ गया। मैडम काफी ट्रोल हो रही हैं और योगी जी के इस बयान पर लोग काफी कंगना का मजाक भी उड़ा रहे हैं। अब भारतीय जनता पार्टी के समर्थक तक योगी जी के इस बयान से खुश नहीं नजर आ रहे हैं। देखिए इस पर लोगों का क्या कुछ कहना है। अजय सिंह नाम के एक यूजर लिखते हैं कि भक्त, शौर्य, तेज कंगना में सब है, लेकिन इसके साथ मीराबाई, रानी पद्मावती और रानी लक्ष्मीबाई का नाम लेना उन देवियों का घोर अपमान है। नवीन श्रीवास्तव कह रहे हैं कि तीनों का नाम ऐसे से तुलना करके भारत की भक्ति और वीरता दोनों पर प्रश्न खड़ा कर दिया। एम एस राणा लिख रहे हैं कि मीरा, रानी पद्मावती और रानी लक्ष्मीबाई तीनों का घनघोर अपमान। विनोद कह रहे हैं कि योगी जी आपसे इसके लिए इन शब्दों की उम्मीद नहीं थी। सोचिए दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के ये तमाम समर्थक भी हैं, इनमें से जो लोग ट्वीट कर रहे हैं इन सभी का यही कहना है कि इस तरीके से रानी लक्ष्मीबाई और पद्मावती और मीरा से kangana ranaut की तुलना करना उन तीनों का अपमान है। सोचिए, भाजपा समर्थक भी सीएम योगी के इस बयान से खुश नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की आदत हो गई है कि कभी अपने नेताओं की तुलना भगवान से करते हैं, पीएम modi को भगवान का अवतार बताते हैं, तो कभी जो है अपने नेताओं को महापुरुषों की जगह पर बैठा कर रख देते हैं, महापुरुषों से उनकी तुलना की जाती है। अब kangana ranaut को ही देख लीजिए, kangana ranaut को भी महान बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जनता को ये अपमान अब बर्दाश्त नहीं हो रहा है। जनता कह रही है कि इस तरीके से इन नेताओं की तुलना उन महापुरुषों से करना उन महापुरुषों का अपमान है। खैर, आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश की सभी चार लोकसभा सीटों पर चुनाव के सातवें चरण और आखिरी चरण में मतदान होने हैं। हिमाचल की मंडी सीट से बीजेपी से जो है एक्ट्रेस kangana ranaut को उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं कांग्रेस की तरफ से सांसद प्रतिभा सिंह के बेटे विक्रमादित्य सिंह चुनावी मैदान में है। हिमाचल प्रदेश में मतदान 1 जून 2024 को सुबह 7 बजे से शुरू होगा और शाम 6 बजे तक के लिए चलेगा। इसके बाद 4 जून को चुनावी नतीजे घोषित कर दिए जाएंगे। लेकिन यहां पर जिस तरीके से कंगना को महान बनाने की कोशिश की जा रही है, वो कहीं ना कहीं इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के लिए ही उल्टी पड़ सकती है। आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरहीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।